हेलो दोस्तों, Bhalothia Online Classes में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ। उसमें मैं आपको बताऊंगा कि राजस्थान में जो एग्ज़ाम हुआ था एक संस्कृत एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो 2nd grade teacher का जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी बोर्ड ने RPSC ने जो है वो आंसर की जारी कर दी है और उसमें कौन से कौन से सब्जेक्ट्स की अभी आंसर की जारी कर दी है और कैसे आप वो डाउनलोड कर सकते हो, कहाँ से आप अपने आंसर्स जो है मैच कर सकते हो कि कितने आपके आंसर सही हैं, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो इस वीडियो को अगर आपने ये RPSC का एग्जाम दिया था 2nd grade का तो आप इसको ध्यान से देखिए और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो वो अपन स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यहाँ पे जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलेंगे, ऐसे ही एग्जाम्स के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे टाइम टाइम एंड इसके साथ साथ जो है वो स्टडी मटेरियल भी हम अवेलेबल करवाते हैं। और अगर आपने आरआरबी एनटीपीसी का फॉर्म भरा है तो उससे रिलेटेड जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है हम एक वीडियो डालने वाले हैं इन नेक्स्ट टू थ्री डेज। ठीक है, तो वो आप देख सकते हैं, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसमें और जो है वो क्या-क्या कैसे कैसे जो टाइप के क्वेश्चन होते हैं उसमें और कैसे उनको आप कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो अपन चलिए स्टार्ट करते हैं। जो इसमें स्टार्ट करने से पहले अपन देख लेते हैं कि बेसिक ये था क्या। तो RPSC की जो 2nd grade की जो एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसमें इसके जो फॉर्म है 2018 में निकल गए थे एंड वो फॉर्म जो फिल हुए थे अप्रैल में एंड मई में जो है इसके फॉर्म फिल किए गए थे। और इसमें कितने कितने जो फॉर्म्स भरे गए थे, कितनी पोस्ट हैं वो देख लेते हैं कि संस्कृत, ये संस्कृत डिपार्टमेंट में है पहले तो, ये जो नॉर्मल जो है जनरल वाली नहीं, ये संस्कृत डिपार्टमेंट की जो टीचर 2nd grade teacher के एग्जाम निकले एग्जाम हुआ था उसके आंसर की हैं। तो देखिए इसमें संस्कृत की जो है वो वो है वो पोस्ट थी 183, हिंदी की 61, अंग्रेजी की जो 93, गणित की जो है वो 130 और विज्ञान की जो वो 92 थी और सामाजिक विज्ञान की 81 थी। तो इतनी इतनी वैकेंसी थी और इतने इतने इनके फॉर्म भरे गए थे जो है संस्कृत के 40,000, फिर हिंदी के 42,000, अंग्रेजी के 16,000, गणित के 21,000, ठीक है, विज्ञान के 19,500, सामाजिक विज्ञान के 49,151, सबसे ज़्यादा इसी के हैं। ठीक है, मतलब सामाजिक विज्ञान के। तो ये सब फॉर्म भरे गए थे। टोटल जो फॉर्म है वो इसके 1,88,928 भरे गए थे और वैकेंसी जो है वो नॉन टीएसपी एरिया की 40 थी और टीएसपी एरिया सॉरी 640 थी और टीएसपी एरिया की वैकेंसी जो है वो 40 थी। ठीक है दोस्तों, तो ये अपने बेसिक देखा है इसका। अभी अपन देखते हैं कि कौन से जो है क्वेश्चन Delete हुए हैं, कौन सी कहाँ से आप आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं, वो सब देखेंगे।
तो देखिए अभी जो है वो ग्रुप ए का रिजल्ट जारी किया है एक तरीके से बोर्ड ने, जिसका कि जिसमें कि एक समझ जीके का पेपर लगा था 200 मार्क्स का, ठीक है, ये 200 नंबर का आपका पेपर था जो कि आपका कब हुआ था, 17 फरवरी को हुआ था, ठीक है, 17 फरवरी को हुआ था। एंड इसमें इन्होंने कोई क्वेश्चन Delete नहीं किया है, यानी कि सभी के सभी क्वेश्चंस को ये बोर्ड का मानना है कि राइट है, ठीक है दोस्तों। तो अपन ये भी देखेंगे इसमें अगर आपको किसी क्वेश्चन पे डाउट लग रहा है तो आप कैसे उसके आपत्ति दायर कर सकते हो, कैसे उस पर आपत्ति लगा सकते हो, उसका क्या प्रोसेस है वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो को आप ध्यान से जरूर सुनना एंड तक और देखना, ठीक है। जो गणित का जो आंसर की जारी कर दी है बोर्ड ने, और उसमें क्या दिया है, गणित के आंसर की में बोर्ड ने तीन क्वेश्चन जो है वो Delete किए हैं। वो कौन से कौन से, क्वेश्चन नंबर 50, क्वेश्चन नंबर 77 और क्वेश्चन नंबर 80। ये क्वेश्चन कौन से हैं, ये आपके क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चन नहीं हैं दोस्तों। बोर्ड ने इसके साथ में ही एक जो है वो मास्टर क्वेश्चन पेपर भी अपलोड किया है, उसी क्वेश्चन पेपर को आप रेफर करें। उस उसका जो लिंक है वो मैं एक, ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड इसी पीडीएफ में आपको सब कुछ लिंक मिल जाएगा, हर एक क्वेश्चन का, क्वेश्चन पेपर का एंड हर एक आंसर का, ठीक है, हर एक आंसर की का। आपको कहीं पे देखने की जरूरत नहीं है, वेबसाइट पे आपको मिल, मिलेगा नहीं कि कहाँ पे है क्या है, तो आप इस पर डायरेक्टली आपको उस लिंक पे क्लिक करें, आपके सामने खुल जाएगी। अगर फिर भी डाउनलोड नहीं होता, RPSC की साइट डाउन चली जाती है, तो आप मुझे बताइए, मेरे पास में कॉपीज हैं, मैं आपको वो कहीं और पे अपलोड करके उनका लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो ये है गणित के, गणित में तीन क्वेश्चन Delete हुए हैं। एंड फिर जो नेक्स्ट है विज्ञान, विज्ञान में जो है इन्होंने कोई क्वेश्चन Delete नहीं किया है, मतलब कि सभी क्वेश्चन सही हैं। इसका एग्जाम जो अठारह फरवरी को हुआ था, गणित का भी अठारह फरवरी को हुआ था, ठीक है। और सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान का जो है वो पेपर वो हुआ था अपना 18 फरवरी को वो भी, एंड उसमें दो क्वेश्चन इन्होंने Delete किए हैं, 117 नंबर और 125 नंबर। ये जो तीनों पेपर थे ये अपने 300-300 मार्क्स के पेपर हुए थे, ठीक है। 200 नंबर का ये था, 300 नंबर का ये था, ठीक है दोस्तों। तो ये अपन ने देखा कि कितने कितने क्वेश्चन Delete हुए हैं। अगर इनके अलावा भी कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनके ऊपर की आपत्ति दर्ज करने के बाद में जो है वो बोर्ड को, RPSC को डिसीजन लेना होगा कि उनके ऊपर क्या करना है, वो Delete करने हैं या उनका कुछ ऑप्शन चेंज करना है, ठीक है दोस्तों। तो अभी अपन देखते हैं, वो आपको मैं लिंक्स दिखा देता हूं कि आप कहां से। तो मैंने इसी पीडीएफ में आप अगर नीचे देखेंगे, ठीक है, ये Bhalothia Online Classes का जो है हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, एंड बेल के आइकन को जरूर प्रेस कर लेना सब्सक्राइब करके, ताकि आपको आने वाले हर एक नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए यहाँ पे जो है इस पीडीएफ में, इस पीडीएफ में मैंने लिंक दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ से आप इंग्लिश का पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। इनका मास्टर पेपर जो कि कब हुआ था वो 20 फरवरी को हुआ था। ऐसे ही इंग्लिश के आंसर की अभी तक जारी नहीं की है, जैसे ही जारी करेंगे तो मैं आपको यहाँ पे एक लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा उस आंसर की का, और आपको एक नए वीडियो के थ्रू मैं बता भी दूंगा ताकि आप देख सकते हो वो, ठीक है।
जो नेक्स्ट है हिंदी का, तो हिंदी का पेपर जो है मास्टर पेपर यहाँ पे है और जो उसके आंसर की है वो अभी तक आई नहीं है, यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी आपको। संस्कृत की जो है वो पेपर यहाँ पे है, लेकिन संस्कृत की आंसर की अभी तक जारी नहीं की है, तो जारी होने के बाद में मैं यहाँ पे अपलोड कर दूंगा और आपको लिंक जो है वो शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट जो है वो ग्रुप बी का जो पेपर है 19 फरवरी को, तो इसका भी जो है पेपर का लिंक ये है मास्टर पेपर। तो दो, दोस्तों देखो, जो भी आपका आंसर होगा ना, जो भी आपको मैच कराना है पेपर में क्वेश्चन का जो ऑप्शंस मैच कराने हैं वो आप कैसे मैच कराओगे दोस्तों, वो that is a important part, you have to follow that only, else you will not get the correct answer. ठीक है, आप अगर उसको अपने पेपर से अगर मैच कराओगे तो आपका मैच नहीं करेगा, कोई भी क्वेश्चन हो सकता है कि कोई भी क्वेश्चन मैच ना करे। सो, आपको ये पेपर डाउनलोड करना है। जैसे ये पेपर जो है जीके का ग्रुप ए का आपका जो 17 फरवरी को हुआ था, 17 फेब को, उसका आंसर की आपको यहाँ पे दिया गया है। ठीक है, इस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने आंसर की खुल जाएगी और ये वाला जो है ये वाले पे क्लिक करेंगे तो आपके पास में पेपर आ जाएगा। अब इस पेपर को इस आंसर की में देखिए कि बोर्ड ने जो RPSC ने कौन सा उसका क्वेश्चन आंसर उसका सही माना है, और वो क्वेश्चन जो है अपने पेपर में मिलान कीजिए कि आपका पेपर में वो क्वेश्चन कौन सा था। ठीक है, और उसका जैसे बोर्ड ने यहाँ पे ए ऑप्शन सही माना है, ए में क्या था, मान लो कि 5 है, तो ए में अगर 5 है तो आपके ऑप्शन में हो सकता है कि वो बी पे 5 दे रखा हो। ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। तो आपको वो मैच कराना है इसका एग्जैक्टली कि कौन सा आपका ऑप्शन मैच करा रहा है। तो ये वाला क्वेश्चन पेपर और ये वाली जो है आपको आंसर की डाउनलोड करके इनको मैच कराना है, तब जा कर के आपको अपने क्वेश्चन पेपर से मैच कराना है कि हाँ मेरा ये पेपर था, मतलब कि ये क्वेश्चन का ये आंसर मैंने किया है और बोर्ड ने ये माना है। ठीक है, ये मैथ्स का पेपर है, मैथ्स की आंसर की भी बोर्ड ने जारी कर दी है। तो देखिए मैथ्स की बोर्ड आंसर की जारी कर दी है। दूसरा जो है वो जीके का जो ग्रुप ए का पेपर हुआ था उसकी आंसर की जारी कर दी है। और तीसरा जो है वो सोशल साइंस का, ठीक है, सोशल साइंस का जो 17 फरवरी को हुआ था आपका पेपर, उसकी भी आंसर की जारी कर दी है। उसके आंसर की का लिंक ये रहा। ठीक है, और जो फोर्थ वाला है वो है अपना साइंस का। तो साइंस का पेपर की भी आंसर की जो कि 18 फरवरी को आपका पेपर हुआ था, तो यहाँ पे तो आपको पेपर मिलेगा और जो आंसर की है वो यहाँ पे नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पे आपको आंसर की का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे अपने सभी लिंक्स, तो इन पे आप डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने जो है वो पीडीएफ ओपन हो जाएगी उस लिंक की। ठीक है दोस्तों, मतलब तो वहाँ से आप अपना मैच करा सकते हो कि हाँ मेरा ये क्वेश्चन में क्या ऑप्शन मैंने किया था। तो दोस्तों आप मैच कराने के बाद में ये ज़रूर बताना कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो के कमेंट में ज़रूर लिखना कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, ताकि अपने को ये पता चले कि हाँ ओवरऑल कट ऑफ कितनी रह सकती है इसकी। ठीक है दोस्तों, तो ये अपना एक हो गया है, मतलब कि क्वेश्चन और आंसर की कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, अभी जो नेक्स्ट चीज़ है वो अपन देखते हैं कि बोर्ड ने एक इसका जो प्रेस नोट भी जारी किया है कि अगर आपको अभी लग रहा है कि किसी क्वेश्चन में डाउट है, आपको कोई क्वेश्चन जो है वो गलत लग रहा है, तो आप कैसे उसको ऑब्जेक्शन फाइल कर सकते हैं, उसका ऑब्जेक्शन कैसे कर सकते हैं, उस पर आपत्ति दर्ज कैसे दर्ज कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये बोर्ड ने जो है वो प्रेस नोट जारी किया है। मैं इसको पढ़ के नहीं सुना रहा आप लोगों को, लेकिन जो मेन मेन चीज़ें हैं वो अब मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या है। तो मेन मेन चीज़ें यही है कि बोर्ड जो है वो इसकी आपत्ति लेगा, और कब से लेगा, वो 10 अप्रैल से लेकर के 12 अप्रैल को रात के 12 बजे तक, रात्रि 12 बजे तक, यानी कि आप आपत्ति अभी आज आप नहीं कर सकते हो आपत्ति दर्ज, लेकिन 10 अप्रैल से स्टार्ट हो जाएंगी। आपको एक लिंक मिल जाएगा साइट पे, वहां से आप क्लिक करेंगे तो एसएसओ वाली साइट पे जाएगा, सिंगल साइन ऑन वाली साइट पे। <clears throat> वहां पे आप जाकर के ऑनलाइन जो है इनकी फ़ी जमा करनी होगी। ऑनलाइन आप फीस जमा कर सकते हो, और फ़ी कितनी है, एक आपत्ति की सौ रुपये फ़ी है। वहाँ पे सौ रुपये फीस के जमा करने होंगे आपको, और उतने आपको जमा करने के बाद में उसकी प्रमाण देना होगा कि आपका कौन से क्वेश्चन के लिए फाइल कर रहे हैं, ये आपत्ति कौन से क्वेश्चन के लगा रहे हो, और उसके प्रूफ अवेलेबल करवाने होंगे। तो प्रमाण के तौर पे आपको क्या है, आपको बुक देनी पड़ेगी, किसी भी बुक का या कोई भी जो ऑथराइज्ड मटेरियल है, ठीक है, उसका आपको फोटोकॉपी देना होगा, और उस पर जो है क्वेश्चन नंबर जरूर मार्क कर देना। और कौन सा क्वेश्चन नंबर करोगे, मास्टर जो प्रश्न पत्र है ना आपका, जो यहाँ पे मैंने दिखाया था आपको लिंक में, उसका जो है वो क्वेश्चन नंबर मार्क करना कि ये इसका क्वेश्चन नंबर है, और यहाँ पे इसका ऑप्शन आपने ये माना है, जबकि यहाँ पे इस बुक के अकॉर्डिंग इसका आंसर ये होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो ये इस तरीके से आप जो है इसमें आपत्ति लगा सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये भी बताना मुझे इस वीडियो के कमेंट में कि आपको कौन से कौन से क्वेश्चंस जो है गलत लग रहे हैं और कौन से क्वेश्चंस के ऊपर जो है आप आपत्ति लगाने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, और आपको क्या उसका प्रूफ आपको मिला है, कहाँ पे कौन सी बुक में जो है आपका प्रूफ दे रखा है उसके लिए। तो दोस्तों ये है आज का अपना वीडियो। तो मैं यही कहूँगा एंड में, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी वीडियोज़ को भी देखिए, जहां पे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे और बहुत ही और कुछ जो है आरपी जो पीछे के एग्जाम्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस भी वहाँ पे हैं, और उसके अलावा जो है वो पूरे सेशन भी लिए गए हैं, जो कि RPSC में भी वैसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, और बाकी एग्जाम्स में भी जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम लगती हैं उनमें वो क्वेश्चंस बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में।